और इस बार तो ये दिपावली भी बहुत खास है आपको लगेगा से अपने भव्य मंदिर में विराजमान हुए है मैं आप सभी को और मा भारती की सेवा में तैनात देश के हर जवान को दिपावली की हार दिख सुबकामनाई देता हूँ मेरी इन सुबकामनाओं में आपके प्रती 140 करोड देश वाचियों का कृतक के भाव भी शामिल है उनका आभार भी शामिल है साथ्यों मात्र भूमी की सेवा का ये अवसर बड़े सवभाग्य से मिलता है ये सेवा आसान नहीं है ये मात्र भूमी को सरवस्त्र मानने वाले मत्वालों की साधना है ये मा भारती के लाडलों लाडलियों उनका तप है उनकी तपस्या है कहीं हिमालय की बर्भ और गलेशियर का सुन्य से निचा ताप्मा कहीं नसों को जमाने वाली ठंडी राते कहीं गर्मियों में तपता हुआ रण का रिगिस्तान आग बरसता हुआ सूरज कहीं धूल भरी रेतीली आधिया कहीं दल दल की चनोतिया और कहीं उफान लेता हुआ समंदर ये साधना हमारे जवानों को उस हद तक तपाती है जा मारा देश का सैनीक फौलाद बनकर चमकता है एक ऐसा फौलाद जिसे देखकर दुश्मन की रूह दहल उड़ती है दुश्मन भी आपको देखकर सोता है कि जो ऐसे क्रूरतम प्रहारों से विचलित नहीं हुआ उसे भला कौन हरा पाएगा आपकी ये अटल इच्छा सकती आपका ये अथा शौरिय पराक्रम की पराकाश्चा देश जब आपको देखता है तो उसे सुरक्षा वर शान्ती की गारंटी दिखाई देती है दुनिया जब आपको देखती है तो उसे भारत की ताकत दिखाई देती है और दुश्मन जब आपको देखता है तो उसे बूरे मन्सूबों का अंत दिखाई देता है आप जब जोश में धारते हैं तो आतं के आकां काप जाते हैं ये है मेरी सेना का मेरे सुरक्षा वरों का पराक्रम मुझे गर्व है हमारे जवानों ने हर मुश्किल से मुश्किल मौके पर अपने इस सामर्थ को सिद्ध किया है साथियों आज जब मैं कच्छ में खड़ा हूं तो यहां हमारी नेवी का जिक्र भी उतनाही स्वाभाविक हो यह गुजरात का समुद्री तठ देश की बहुत बड़ी ताकत है इसलिए यहां की समुद्री सीमा भारत विरोधी शड़ियंत्रों का सबसे जादा सामना करती है कच के इसी छेत्र में भारत की अखंडता का उद्गोश करती इस सरक्रिक भी है अतीत में इस छेत्र को रण भूमी बनाने की कोशी से भी हुई है कि देश जानता है कि सरक्रीक पर कि दुश्मन की नापाग नजरे कप से टीकी है लेकिन देश निश्चिन्त भी है क्योंकि सुरक्षा में आप तैनात है दुश्मन को भी पता है 1971 के यूद में किस तरह आपने मुहतोड जवाब दिया था इसलिए हमारी नेवी की मौझूदगी में सरक्रीक और कच्छ की कच्छ की तरफ अब कोई आँख उठाने की भी हिम्मत नहीं करता है साथियों आज देश में एक ऐसी सरकार है जो देश की सिमा के एक इंच से भी समझोता नहीं कर सकती एक समय था जब डिप्लोमसी के नाम पर सरक्रीक को चल से हडपने की पॉलिसी पर काम हो रहा था मैंने तब गुजरात के मुख मंत्री के रूप में भी देश की आवाज को बुलंद किया था और इस शेत्र में आज मैं पहली बार नहीं आया हूं मैं इस शेत्र से परिचित रहा हूं कई बार आया हूं बहुत आगे तक जा करके आया हूं इसलिए आज जब हमें जिम्मेदारी मिली हैं तो हमारी नीतियां हमारी सेनाओं के संकल्पों के हिसाब से बनती है हम दुश्मन की बातों पर नहीं हमारी सेनाओं के संकल्पों पर फरोसा करते हैं साथियों 21 सदी की जरुतों को देखते हुए आज हम अपनी सेनाओं को हमारे सुरक्षा बनों को आदुनिक संसाधनों से लेज कर रहे हम हमारी सेनाओं को विश्वकी सबसे आदुनिक मिलेटरी फोर्सिस की कतार में खड़ा कर रहे हमारे इन प्रयासों का अधार है रक्षा अक्षेत्र में आत्म निर्भर भारत अभी कुछ ही दिन पहले यहीं गुजरात के वडोद्रा में सीट टू नाइन फाइव फैक्टरी का उगाटन हुआ है आज विक्रान जैसा मेड इन इंडिया एरक्राप एरक्राप केरियर देश के पास है आज भारत में अपनी सब्मरीन बनाई जा रही है आज हमारा तेजस फाइटर प्लेन वायू सेना की ताकत बन रहा है हमारा अपना फिप जनरेशन फाइटर फाइटर एरक्राप बनाने का काम भी शुरू हो चुका है पहले भारत की पहचान हतियार मंगाने वाले देश की थी आज भारत दुनिया के कीतने ही देशों को डिपेंस उपकरन एक्सपोर्ट कर रहा है पिछले दस वरसों में हमारा रक्षा निर्याप तीस गुना बढ़ गया है साथियों सरकार के इस वीजन को सफल बनाने में हमारी सेनाओं और सैन्यबलों के सैयोग की भी बड़ी भूमी का है हमारे सुरक्षा मलों की बहुत बड़ी भूमी का है मैं देश की सेनाओं को मैं देश के सुरक्षा मलों को बधाई दूंगा कि उन्होंने पांच हजार से अधिक सैन्य उपकरोव की लिस्ट बनाई हैं जो वो अब विदेश से नहीं खरी देंगे इसे सैन्य छेत्र में आत्म निर्भर बारद ब्यान को नई गती भी मिली है साथियों आज जब न्यू एज बॉर्फेर की बात होती है तो ड्रॉन टेकनोलोजी उसका एक एहम टूल बन गई है हम देख रहे हैं युद्ध में शामिल देश आज ड्रॉन टेकनोलोजी का जम कर इस्तेमाल कर रहे हैं ड्रॉन से निगरानी हो रही हैं ड्रॉन से खुपिया जानकारी जुटाई जा रही हैं किसी व्यक्ति या जगह की पहचान करने में ड्रॉन का उप्योग हो रहा है। ड्रॉन सामान पहुंचाने में मदद कर रहे हैं। ड्रॉन का इस्तवाल हत्यार के रूप में भी हो रहा है। इतना ही नहीं ड्रॉन पारंपारिक एल्ड डिफेंस के लिए भी चुनोती बनकर को भड़ रहा है। ऐसे में भारत भी ड्रॉन टेक्नोलोजी की मदद से अपनी सेनाओं को अपने सुरठ्चाबलों को ससक्त कर रहा है। सरकार आज तीन सेनाओं के उप्योद में आने वाले प्रिडेक्टर ड्रोन खड़ीद रही है। ड्रोन के इस्तमाल से जुड़ी स्ट्रेटेजी बनाई जा रही है। और मुझे खुची है कि कई भारतिय कंपनियां पूरी तरह से स्वदेशी ड्रोन बनाने में भी लगी है। देर सारे स्टांट अप मैदाम में आये हैं। साथियों, आज युद्ध की प्रक्रूती बदल रही है। आज सुरक्षा के विशे भी नए-नए पनपते जा रहे हैं। पविश्च की चनोतियां और जटील होंगी। इसलिए बहुत जरूरी है कि तीनों सेनाओं की च्छमताओं को, हमारे सुरक्षा बलों की च्छमताओं को, एक दूसरे से जोड दिया रहा है। और खास करके हमारी तीनों सेनाओं के लिए, उनका प्रदर्शन इस जोडने के प्रयास के कारण, उनका सामर्थ कई गुणा बहतर हो जाएगा। और मैं कभी कभी कहता हूँ, के एक आर्मी, एक आईर फोर्स और एक नेवी, हमें एक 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 नजर आते हैं, लेकिन उनका जब सहियूक्त अभ्यास होता है, तो एक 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 नहीं, एक सो ग्यारा नजर आते हैं, सेनाओं के आधूनी करण की इसी सोच के साथ, चीफ अब डिफेंस टाफ, सीडियेस की न्यूक्ती की गई है, इसने देश की सेनाओं को मजबूत करने में बड़ी भूमिका निभाई, अब हम इंटीग्रेटेड थियेटर कमांड की दिशा में बड़ रहे हैं, इंटीग्रेटेड थियेटर कमांड के लिए, एक ऐसा मकणिजम तयार कर लिया गया है, जिससे सेना के तीनों अंगों के बीच और बहतर तालमेल होगा, साथियों, हमारा संकल्प है, राष्ट्र प्रथम, राष्ट्र की सुरुवात, उसकी सीमाओं से होती है, इसलिए, बॉर्डर इंफरासेक्टर का विकास, देश की सबसे बड़ी प्राफिक्ताओं में है, बियारों ने, 80,000 किनोमेटर से ज़्यादा सड़क का निर्माड किया, लग्दाक और अन्वाचल प्रदेश के में में भी, रणनिती ग्रूप से महत्वपुन सड़के बनाई गई है, पिछले दस वर्षों में, बियारों ने, 400 के आज़ पास बड़े पूल बनाए हैं, आप जानते हैं, देश के सबसे दूर दराज के इलाकों में, आल वेदर कनेक्टिविटी के लिए, हमारी सेनाओं के लिए, टनल कितनी महत्वपून है, इसलिए, पिछले दस वर्षों में, अटल और सेला जैसी, सामरीत महत्वप की अनेकों बड़ी सुरंगों का निर्मार पूरा किया है, बियारो, देश के अलग-अलग हिस्सों में, टनल बनाने के काम को, तेज गती से पूरा कर रहा है, चाथियो, हमने सीमा वर्ती गाउं को, आखरी गाउं मानने की सोज भी बदली है, अज हम उन्हें देश का प्रथम गाउं कहते हैं, आखरी गाउं में वह प्रथम गाउं है, वाइबरेंट विले जोजना के तहत, देश के प्रथम गाउं का विकास किया जा रहा है, वाइबरेंट विले यानि सीमा पर बसे ऐसे वाइबरेंट गाउं, जहां वाइबरन भारत के प्रथम दर्शन हो हमारा देश का तो ये विशेश सवभाग्य है कि हमारे जादा अतर सिमावर्ती इलाकों को प्रकृति ने विशेश आशिरवाद दिया है वहां परियटन के अपार संभावना है हमें उसे तरास्ता है निखार रहा है इसके जरिये इन गावों में बसे नागरिकों का जीवन बहतर होगा उन्हें नए अवसर मिलेंगे वाइपनन बिले जब भ्यान के जरिये हम यह होता देख रहे हैं आप भी के हैं आसपास के जो दूर दराज के आखड़ी गाउं कहे जाते से जो आज पहले गाउं है वहाँ सीविड का काम आपकी नजरों के सामने तेजी से बढ़ रहा है बहुत बड़ा आर्थीत नया है छेत्र खुल रहा है यहां मैंगरोज के पीशे एक बड़ी ताकत हम लगा रहे हैं वो देश के परियावरण के लिए तो बहुत सुनर आवसर है लेकिन इप सरकार होंगे वो यहां के टुरिस्टों के लिए और जैसे धोरणों में रणोत्सव ने पुरे देश और दुनिया को आकर सित किया है देखते ही देखते ही यह इलाका टुरिस्टों का स्वर्ग बनने वाला है आपकी आखों के सामने बनने वाला है साथ्यों इस वीजन को आगे बढ़ाने के लिए हमारी सरकार के मंत्री भी सीमा वर्ती वाइबरेंट विलेज में जा रहे हैं आज वो वाइबरेंट विलेज में रुकते हैं जहां जादा से जादा समय बिताते हैं ऐसे में देश के लोगों में भी इन गावों को लेकर आकर संग बढ़ रहा है उत्सुक्ता बढ़ रही है साथियों राष्टिय सुरक्षा के साथ एक और पहलु जुड़ा हुआ है जिसकी उतनी चर्था नहीं होती यह हैं बॉल्डर टुरिजम और इसमें हमारे कच के पास अपार संभावनाएं हैं इतनी सम्रिद्विरासत आकर्षन और आस्था के इतने अधूत केंद्र और प्रकृती के अधूत देन गुजरात वें कच्छ और खंभात की खाड़ी के मैंगरोव फरेस्ट बहुत महत्वप्रून है गुजरात के समुद्री तटों पर समुद्री जीओं और वनस्पत्यों का पूरा इको सिस्टिम है सरकार ने भी मैंगरोव के जंगलों के विस्तार के लिए कई कदम उठाए हैं पिछले वर्स लौंच की गई मिश्टी योजना पर सरकार तेजी से काम कर रही है साथियों यूनेस को वर्ल हैरिटेज साइट में हमारा धोला विरा ये भी शामिल है और वो तो हमारे देश के हजारों साल के सामर्थ की पहचान है धोला विरा में सिंदू गाटी की सब्यता के अवसेश बताते हैं कि हजारों वर्स पुर्व वो शहर कितने विवस्ति तरीके से बसा हुआ था यही गुजरात के समुद्रिक से थोड़ी दुरी पर लोथल जैसे व्यापारी केंद्रों ने भी एक समय में भारत की समुरुद्धी के अध्याय दिखे लगपत में गुरु नानक देवजी की चरण रज है कचका कोटेश्वर महदेव मंदीर हो माता आचा पुरा का मंदीर हो काला डुंगर पहडी पर भगवान दत्राय त्रही का साक्षाद दर्शन होता हो या फिर कचका रण उच्छव या सरक्रिक को देखने का उच्छा कचके एक जिले में ही परियटन का इतना पोटेंशल है कि तुरिस को पूरा हपता भी कम पड़ जाए उत्तर गुजरात की सीमा पर नड़ा बेट में हमने देखा है कि कैसे बॉर्लर टूरिजम लोगों में छाया हुआ है हमें ऐसी ही और संभावना को साकार कर रहा है जब ऐसे स्थानों पर देश के अलग-अलग हिस्सों से परियटक आते हैं भारत के वो दो हिस्से आपस में कनेक्ट हो जाते हैं वो परियटक अपने साथ राष्टिये एक्ता का प्रभा लेकर आता है और राष्टिये एक्ता की उर्जा लेकर जाता है और यहां एक भारत से भारत की भावना को जिवंत कर देता है अपने खेत्र में जाकर के भी कर देता है यही भावना हमारी राष्टिये सुरक्षा का मजबुत आधार तयार करती है इसलिए कच्छ और दूसरे सिमावर्ति इलाकों को हमें विकास के नए मुकान तर्क लेकर जाना है जब हमारे सिमावर्ति खेत्र विक्सित होंगे वहां सुविदाय होंगी तो इससे यहां तैनाध हमारे जवानों का लाइफ एक्पिरिस भी बहतर होगा साथियों हमारा राष्ट जीवन्त चेतना है जिसे हम माभारती के रुप में पूझते हैं हमारे जमानों के तप और त्याक के कारण ही आज देश सुरक्षित है देश वासी सुरक्षित है सुरक्षित राष्ट ही प्रगति कर सकते है इतलिए आज जब हम विख्षीट भारत के लक्ष की और इतनी तेजी से बढ़ रहे हैं तो इसमें आप सब इस्वप्ण के रक्षक है अगर देश्वासी अपना सत्व प्रतिशत देकर राश्ट के विकास में अपना योगदान दे रहा है क्योंकि उसे आप पर भरोसा है मुझे विश्वास है आपका ये शावर्य इसी तरह भारत के विकास को बल देता रहेगा इसी विश्वास के साथ आप सब को एक बार फिर दिपावली की हारदिक शुब कामनाएं आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद मेरे साथ बोले भारत माता की भारत माता की भारत माता की बंदे बंदे बन्धेदे, बन्धेदे